हमारी संस्कृति, हमारे संस्कार, सदा रहें हमारे साथ, सब्सक्राइब करें, दिलक के लिए उस शक्ती की परमावश्यक्ता है, परन्तु आप इस अमोधवान से हमारे पुन्य लोकों का नाश कर दीजिए, जिसके साथ नाश हो जाएगी हमारी कीर्ती, हमारा अहंकार, और अहंकार जनित हमारा क्रोध. परशुराम, देखो, भगवान परशुराम आ गए, बहुत क्रोध में लगते हैं, क्या वो फिर शक्त्रियों का वद करेंगे, नहीं नहीं, उन्होंने इंद्र को वचन दिया है, कि वो अब कभी भी ख्षत्रियों पर शक्त्र नहीं उठाएगे, चलो, उनको नमस्कार करे नहीं तो वो नाराज हो जाएगे, चलो, मैं उगरसेन का बेटा चितरसेन, भगवान परशुराम को प्रणाम करता हूँ, है, आ, मैं राजा बुद्धुसेन, आपको प्रणाम करता हूँ, है, मैं राजा देवदत का पुद्ध सोंदत, आपके चर्णों में प्रणाम करता मैं हर्स्व लोमा का पुत्र जनक भगवान पर्शु राम के चरणों में प्रणाम करता हूं कल्याण हो यह है मेरी पुत्री सीता आपका अशिर्वाद चाहते हैं स्वाभाग्यवती भव त्रभू मिछला में आपका स्वागत है कल्याण आस्तू अभिनंदन है हे जाम दगने नमस्त अभ्यां ब्रह्म रिशी वाट्स आगे आओ भगवान पर शुराम की चरणों बंदना करो अपना परिशाय नहीं दिया तुम दोनों ने आप तो स्वाइम भगवान कहलाते हैं और भगवान को अपने हर भक्त की पहचान होती है यही सोचकर कि आप अपने इस दास को तो जानते ही होंगे परिशे देना आवश्यक नहीं समझा यह अध्या नरेश्द श्रत के सुपुत्र राम और लक्ष्मन हैं आप बले शुबह उसर पर पता रहे हैं भगवान आईए आसन करहन कीजिए इन मीठे सौगत वचनों से तुम हमें बहला नहीं सकते मूर जनत हम महेंद्र परवत पर तवस्या कर रहे थे कि शिव धनुष के चूटने की गोर ध्वनी का सुर सुनाई दिया हम यह जानने आए हैं कि हमारे आराध्य भगवान शिव के धनुष को तोड़ने का दुसाज किसने की आए बोलता क्यों नहीं मूर्ख बता बता किसके मृत्यों हमें यहां लेका राई है जल्दी बता नहीं तो जहां तक तेरा राज्य है वहां तक की प्रित्वी को हम उलट पलट करके रख देंगे तेरा सारा राज्य नष्ट कर देंगे प्रश्ट कर देंगे प्रभू शिव के धनुष को तोड़ दे ऐसा साहस तो कोई आपका दास ही कर सकता है उसके लिए क्या अग्या है आप मुझसे कहिए सेवक वो होता है जो सेवा करे जो शत्रुता करे उसे शत्रु समझ कर उसे धन्ड़ी देना चाहिए जिसने ये शिव धनुष तोड़ा है वो सास्र बाहु की तरह मेरा शत्रु है सावधान जनक विश्वा मित्र यहाँ एक अत्रित राजागर और इस सारी सभा को मैं सावधान करता हूँ की जहां भी वो अपरादी छिपा हो उसे बाहर निकाल कर खड़ा कर दिया जाए हन्न था हम उस शिव द्रोही को मित्यू दंड़ देंगे ये समझ लो के तुम मैं से एक के भी प्राण नहीं बचेंगे एक धनुष तूट गया तो उसमें इतना करोद करने की क्या बात है हमने तो बच्पन में कई धनुईयां तोड़ा ली उस समय तो किसी ने करोद नहीं किया था राजा के छोकरे तनिक होश में बात कर विश्व भर में सम्मानित महाशिव धनुष को वच्चों की धनुणियों के बरावर समझता है ये वो धनुष है जिससे शंकरने तिवरारी का वद किया था प्राम्मन देवता आपको धनुष धनुष में फर्क दिखता होगा हम तो छत्री हैं धनुष बांट से खेलना हमारा नित्य कर्म है समारे लिए तो सब धनुष एक समान है डिठाई की भी हद होती है लगता है तुझे अपने जीवन से मौ नहीं रहा मुझे मौ है के नहीं परंतु आपको इस पुराने जीन धनुष से बहुत मौ दिखाई देता है जिसके टूट जाने पर आप बच्चों की तरह बिलबला रहे हैं रगवर ने इसे हाथ लगाया और ये टूट गया इसमें उनका कोई दोश नहीं है अप करोत त्याग दीजे मौनीवर बहुत धमका लिया आपने लगता है कि तू अपनी माता को निपूती बनाना चाहता है मैंने तो तुझे बालक समझ कर अब तक जीवित छोड़ रखा था और मैं आपको एक ब्रहम्मन समझ कर आपके उपर हाथ नहीं उठाना चाहता हमारे कुल में ब्रहम्मनों का वद नहीं किया जाता उनकी रक्ष़ की जाती है शठ अशिष्ट निरंग कुश्मालक कदाचित तुने मुझे केवल एक वेद पाठी ब्रहम्मन समझ रखा है तु नहीं जानता कि मैं छट्री कुल नाशक बाल ब्रहम्मचारी हती क्रोधी वह परश्राम हूँ जिसने कई बार इस प्रित्वी को छत्रियों से वहीन कर दिया छत्रिय राजाओं का सकल नाश करके यह प्रित्वी बार बार ब्रहम्मनों को दान कर दी है इस फरसे से मैंने सहस्र बाहू की भुजाओं को काटा है जी फरसे से मैंने बार-बार खट्लियों का लहू पिया है और आज तुम्हारे लहू से इस फरसे की प्यास मुझाई जाएगी आप बार-बार मुझे डरा रहें तो ऐसा लगता है जैसे एक बालक फूक मारकर परवत उड़ाने की चेस्चा कर रहा हूँ प्रहमन देवता जो वीर होते हैं वो अधिक बाते नहीं करते वार करते हैं ये कायर पुर्षों की निशानी है कि युद्ध करने की बजाए वो अपनी शान में बड़ी-बड़ी बातें बगारने लगते हैं विश्वा मित्र यदी सुद्धंड बालक की रक्षा चाहते हो तो इसे हमारी आंखों से दूर ले जाओ आप आखे बन कर लीजे प्रभू मैं दिखाई नहीं दूँगा विश्वा मित्र इसे हमारे क्रोध और पराकरम की शक्ति बताओ अपनी गुन गाता आप सोही अच्छी सुना लेते हैं कि दूसरे की आउशकता ही नहीं अभी तक अपनी महान गाता गाते गाते दिन नहीं भरा हो तो सुना लीजे किस तरह आपने एक करतब वीर कुमार के दोश पर क्रोध में आकर लाखों निर्दोश च्छतियों का सहार कर दिया पिता करिंड कैसे चुकाया माता का गला इस फरसे से कैसे काट दिया सुनाईए सुनाईए अपने महान कारियों की पून कता बश्माद हो गया अब कोई मुझे दोश न देना ये बालक अप निश्चे ही मरनहार है आश्चर यह है कि मेरे कुछार के सामने आकर भी अब तक जीवत कैसे रहा ये मुझे भी आश्चर है कि मेरे देवतल भाईया गमरत्तु दन देने की बात कोई मेरे सामने करे और वो मेरे बढ़ों से अब तक बचा रहे लक्ष माद महामुनी बच्चों के दोश पर बड़े क्रोध नहीं करते शांत हो जाईए भगवन तम चप रहो कोशिक डंदन आपको क्रोध शोपा नहीं देता भगवन यदि बालक कोई चपलता दिखाता है तो गुरू, माता, पीता उसका आनंद लेते हैं रोश नहीं करते भगवन आप तो सहथ सुजान है बालक की बातों पर ध्यान मत धरिये और फिर उसने तो आपका कोई अपराद नहीं किया आपका पराधी मैं हूँ मेरे ही हाथ से ये धनुष भंग हुआ है यदि दंड देना है तो मुझे दीजिए मुझे अपना दास समझ कर चाहे मुझे पर क्रपा कीजिए या क्रोध कीजिए या फिर मेरे प्राण ले लीजिए जिस प्रकार भी आपका ये क्रोध शांत हो सके मैं वो उपाय करने को तयार हूँ तुम भी कुछ कम धूर्त नहीं हो भगवान शंकर का धनुष तोड़कर अब मुझे ही ग्यान सिखा रहे हो उधर तेरा छोटा भाई तेरी सम्मती से मुझे भढ़का कर मुझे क्रोध दिला कर मेरा बल ख्षीन कर रहा है और इधर तु हमसे हाथ जोड़कर बड़ी अनुने भीने कर रहा है परन तु ये चल कपट और नहीं चल सकता तुम समझते हो कि अपने आप को राम कहने से तुम परुष राम का भी साम न कर सकते हो तो उठाओ शास्त्र और मेरे साथ युद्ध करो मैं तुम्हे निहत्था नहीं मारूंगा वीरोचित मृत्यू का अफसर दूंगा और युद्ध नहीं करोगे तो भाई समेत तुम्हे अभी मार डालूंगा प्रभू यदि रन में हमें कोई ललकारे तो ख़त्रिय धर्म के अनुसार हम उससे अवश्य लेंगे चाहे वो स्वयम काल ही क्यों ना हो परन्तु हम रगवंशियों का ये भी धर्म है कि हम गव, ब्रहम्वन और इस्त्री पर हाथ नहीं उठाते ब्रहम्वन हमारे लिए सदा पूझनी है और उनकी सेवा करना हमारा परम्धर्म है सो प्रभू और सेवक के बीच युद्ध कैसे हो सकता है आपके और हमारी बराबरी कैसे हो सकते है भगवन मेरा तो छोटा सा नाम है राम परन्तु आपका पर्शु समेथ पर्शु राम आपने अपने राम को अभी तक नहीं बचाना परन्तु मैं तो आपकी प्रभूता को जानता हूँ आप से हारने में भी मेरी जीत है विप्रवंश की अस्प्रभूताई अवे हो ही जो तुमें डराई सुने म्रदुबूर वचन रगुपती के उखरे पटल परा सुधार मती के राम ये धनुष है ये धनुष विश्णु ने मेरे पितामा महरिशी रिजीक के पास धरोहर रूप में रखा था यदि विश्णु के इस धनुष पर तुम वान का संधान कर सको तो मेरा संधी बिट जाएगा मैं तुम्हे पहचान लूँगा प्राम रमा पति कर धन ले हूँ खेंच हुचाप मिटे संधे हूँ खेंच हुचाप मिटे संधे हूँ प्रगुनंदन आप जानते हैं कि ये दिव्वे वैश्णु बान कभी खाली नहीं जाता हुच परंतु एक तो आप द्रहम्मन हैं और दूसरे गुरु विश्वामित्र की बहन के पाउत्र हैं इसलिए मैं ये आमोग बान आप पर नहीं जोड़ सकता हुचाप अब आप बताईए कि मैं किसे नश्ट करूँ आपके पास मन की गति से सरवत्र आने जाने की जो शक्ति है उसे या अपने अपने तपोबल से जो पुन्य लोग कर जित किये हैं उनका नाश करो हे रखुडंदन मेरी आवागमन की शक्ति का नाश न कीजिए क्यूंकि मैंने जब अपने गुरू कश्यप जी को ये सारी पृत्री दान की थी तो उन्होंने मुझे कहा था कि अब तुम मेरे राज्ज में नहीं रह सकते तब से मैं कभी भी पृत्री पर रात्री में विश्राम नहीं करता मुझे रात को महेंद्र परवत पर जाने के लिए उस शक्ति की परमावश्यक्ता है परन्तु आप इस अमोध बान से हमारे पुन्य लोगों का नाश कर दीजिए जिसके साथ नाश हो जाएगी हमारी कीर्ती हमारा अहंकार और अहंकार जनित हमारा क्रोध राम इसे पूर्व दिशा में छोड़ दो जाए रख गुलतिलक तुम्हारी जाए हो जाए हो जाए हो